स्वागत हैं आपका दिवे हिमाचल टीवी में मैं हूं दिक्षा शर्मा शाम के 6 बच चुके हैं और प्रदेश के तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्षा चुके हैं कई लेटर सब्डेट साजस बुलेटिन में हम आपके साथ साजह करने वाले हैं देखे विशेश तोर से ब कारेकरम में ये गए थे वहां इनकी ओर से एक बड़ी घोशना की गई है डॉक्टर्स की भरती को लेकर इसके अलावा मामला अगले कल की कैबिनेट बैठक में भी जाएगा और क्या कुछ निर्ने इस पर आएगा बिल्कुल यानिकि संभावना किस तरह की बनी है किस प्रक जानकारी इसी बुलेटिन में हम आपके साथ साजा करने वाले हैं इसके अलावा जो कुछ घटनाए पेश आई है मस्चिद मामले को लेकर इससे संबंधी जानकारी भी हम आपके लिए लाए हैं लेकिन शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे क्योंकि मौनसुन अब जल्दी ह के बाद खत्म होगा देखें स्टेट सी आईडी की एंटिएफ की टीम ने एक गुप सूचना के तहत कारवाई की है यहां चिट्टा तसकर को पकड़ा है और यह जो डीलर था जम्मू कश्मीर से संबंधित बताया जा रहा है कुफवाडा का मूल रूप से रहने वाला था रोडू में किसी दूसरे तसकर को बेशने के लिए चिट्टा लाया जा रहा था इसकी ओर से और तकरिबन इससे 468 ग्राम चिट्टा पकड़ा गया है 468 ग्राम चिट्टे की खेप इससे बरामत की गई है यह काफी बड़ा तसकर बताया जा रहा है और रोडू में जिस तस तसकर को पकड़ के इतने बड़े बड़े डीलर्स हैं और देखिए बाहरी राज्यों से यहां पर चिट्टे की सप्लाई करने के लिए पहुंच रहे हैं अब बाकी का इसमें जो मामला है उस पर भी जांच हो रही है यानि की बैकवर्ड लिंक्स भी खंगाले जा रहे हैं औ पोड़ू में जो बड़ा सरगना है चिट्टा तसकरी का उससे संबंदित और भी लोगों की जानकारी यहां सामने आ सकती है यह किसे सप्लाई करते थे कैसे पूरी डील करते थे और इस पर संजीव गांधी की ओर से भी यही जानकारी दी गई है कि फिलहार NDPS Act के तहत माम मामला दर्श हो चुका है जितने भी चिट्टा तसकरी से जुड़े बड़े सरगना है उन्हें पकड़ने का काम यहां पुलिस की ओर से हो रहा है और यह स्टेट CID की ANTF की मदद से यहां पर संभव हो पाया है यह भी हम जरूर कहना चाहेंगे इसके अलावा मस्चिद मामल की ओर से आज बड़ा प्रदर्शन किया गया है करनी सेन और हिंदू सगटनों ने चेतावनी दे दी है कि अगर अगले 10 दिन तक वेरिफिकेशन नहीं होती है बाहरी राज्यों से आये हुए लोगों की वहां तो फिर यह दुबारा अपना आक्रोश दिखाएंगे हलाकि आ लेकिन 10 दिन का अल्टीमेटम वहां नेर्वा में दे दिया गया है हिंदू संगटनों की ओर से कि वेरिफिकेशन प्रोसेस जल से जल बाहरी राज्यों से आये लोगों का पूरा किया जाए और दूसरी मांग ये उठा रहे हैं कि वक बोर्ड को ही स्माप्त कर दिया जाए वक पोर्ड अगर खत्म हो जाएगा तो इस तरह कि अव्याद गतिवीधिया नहीं होगी हिंदू संगटनों का मानना है कि नेर्वा में काफी वर्षों से जो विशेश समुदाय यानि कि मुस्लिम समुदाय के लोग रह रहे हैं उन्होंने हमेशा ही आपसी भाईचारा बन की बात है ये मार पीट और रेप जैसी घटनाओं को वहाँ पर अंजाम दे रहे हैं जिसे सहन नहीं किया जाएगा इसलिए अगले 10 तिन में वेरिफिकेशन प्रोसेस पूरा किया जाए ये नेर्वा में लोगों की ओर से चिताबनी दे दी गई है लेकिन बड़ी मांग दि करें वहां भी कुछ हिंदू संगटनों की ओर से यही अल्टिमेटम दिया गया है कि जल से जल वक्त बोर्ड को समाप्त करने पर फैसला लिया जाए अव्याद गतिवीधिया इसी बोर्ड के थू कहीं ना कहीं हो रही है ये कुछ एक संगटनों का मानना है इस पूरे मोहौ के बीच माकपा की ओर से भी एक ऐलान हुआ है ये 27 सितंबर को शिमला सीटी में बड़ी रैली निकालेंगे और ये रैली निकाल रहे है हिमाचर प्रदेश के चैन, अमन और भाईचारे को कायम रखने के लिए इनकी ओर से संदेश ये दिया जाएगा कि जैसे आज से पहले दोनों समुदायों के बीच भाईचारा था उसे आगे भी बरकरार रखा जाए, यहाँ सामप्रदाईग घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है, सामप्रदाईग हिंसा को बढ़ाया जा रहा है, कुछ शरार्ती तत्व है जो की महौल बिगाडने में लगे हुए हैं, लेक बात यह दोहराने वाले हैं, यही संदेश देने वाले हैं, कि आने वाले दिनों में आपसी भाईचारा कायम रखा जाए, लेकिन दूसरी ओर हिंदू संगठन काफी जादा आक्रोश में है, यह पीछे नहीं हटेंगे, जब तक अब वक बोर्ड को स्वाप नहीं किया जात यह हिंदू संगठनों की ओर से यहां दावा हो रहा है, अब देखिया महौल इस तरह का बन गया है कि विशे समुदाय के लोग दिल्ली जा पहुँचे हैं, जहां इन्होंने कॉंग्रेस के राश्ट्रिय नेताओं से मुलाकात की है, केसी वेनु गोपाल से विशे समुदा इनकी ओर से बात ये रखी गई है केसी वेनु गोपाल के सामने कि फिलाल हिमाचल प्रदेश में महौल खराब किया जा रहा है, जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, इनमें डर की भावना पैदा की जा रही है, डर का महौल इनमें बढ़ाया जा रहा है, ऐसा आज से पहले क कभी नहीं हुआ, हिमाचल में कोई भी सरकार रही हो, उसने कभी भेदभाव नहीं किया, लेकिन कुछ लोग है जो कि महौल बिगाडने पर आ गए हैं, और विशे समुदाय के खिलाफ नारे बाजी कर रही हैं, अभधर शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, और अब तो मार करती नीधी मंडल की ओर से ये भी दावा किया जा रहा है, जो मिलने गया था दिली में नेताओं से, कि केसी वेडू कोपाल ने मुख्या मंतरी सुखु को फॉन से संपर किया, टैलीफॉनिकली उनकी बात हुई, और सी एम सुखु को उन्होंने ये सभी घटनाएं खत्म कर करने के लिए कहा है, उनका कहना है कि इन सभी घटनाओं पर रोक लगाई जाए, प्रदेश में दुबारा से शांती पुर्वक महौल बनाया जाए, ऐसे कुछ कदम अब सरकार को उठाने होंगे, तो ये भी एक पुरा वाक्य सामने आया है, जहां एक और हिंदू संगठन लगातार मांग उठा रहे हैं, बाहरी राजियों से आई लोगों की वेरिफिकेशन हो, अवैद रूप से जो दुकाने खोल कर बैठे हैं, अवैद रूप से रह रहे हैं मस्चिदों में, उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया जाए, दूसरी और विशेश समुदाय दिल्ली पहुँच कया है, जिनका ये मानना है कि मुस्लिम समुदाय को तंग किया जा रहा है, और उनमें डर का मोहल पैदा किया जा रहा है, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि जो वक्ट बोर्ड को लेकर मांग उठी है, क्या हिंदू संगटनों की ये पूरी हो पाएगी, क्योंकि सिर माचर प्रदेश में मुस्लिम समुदाय की ओर से एक ऐसा ही कदम उठाया गया था, बात हम सिरमौर के पॉंटा साहिब की कर रहे हैं, जहां SGM को ग्यापन सौंब दिया गया है, विशेश समुदाय की ओर से, कि अभध्र टिपनिया उनके खिलाफ हो रही है, नारे बाजी हो होनी चाहिए, हाला कि मंडी नगर निगम कोर्ट में ये फैसला सुना दिया गया है, कि 30 दिन के भीतर वहां जेर रोड में जो मस्चिद का अवैद मिर्मान हुआ है, उसे हटाया जाए, और इसी मामले पर पिछले कल सोलन में कुछ वैपारी आपस में भिढ भी गए थे, त 21 सितंबर को इनकी ओर से भी प्रदर्शन किया जाएगा, तो हिमाचल प्रदेश में एक ही आवाज, एक ही स्वर नजर आ रहा है, कि बाहरी राज्यों से जो लोग आए हैं, बीना वैरिफिकेशन के रहे रहे हैं, अवैद रूप से रहे रहे हैं, उन्हें बाहर का रास्ता बनाया हुआ था, आज तक ऐसी अवैद गती वीधियों का अंजाम नहीं दिया, ना अवैद रूप से दुकान खोली, या जो कुछ महीने पहले यहां आकर बसे हैं, या दो से तीन साल पहले यहां आकर बसे हैं, सिरफ यही महाल बिगाणनी की कोशिश कर रहे हैं, तो इनक की वैरिफिकेशन होना जरूरी है, फिलहाल हिंदू संगटनों से जुड़ी और विशे समुदाय से जुड़ी जानकारी हम आपको दे ही चुके हैं, लेकिन इस बीच राजनीती भी गर्माई हुई है, और बात आज यहां भाशपा विधाय करंधीर शर्मा की ओर से यह कही की गई है, कि जब संजॉली मस्चित को लेकर प्रदर्शन हुआ तो उसके बाद सर्वदलिय बैठक मुख्या मंत्री ने बुलाई और यह ऐलान भी कर दिया कि बाहर से आये हुए लोगों की वेरिफिकेशन होगी, लेकिन सेशन के दौरान बड़ा मुद्दा उन दुकानो को लेकर गुंजा था जो अवैद रूप से विशेश समुदाय की ओर से चलाई जा रही है, और इसके लिए स्ट्रीट वेंडर पॉलिसी लाई जाएगी, यह ऐलान सेशन में भी हुआ था, पॉलिसी बनाने के लिए कमेटी का गठन करने की बात हुई थी, और मुख्या मंत दुकानों को लेकर भी है, जो अवैद रूप से रडी-फडी सजाई गई है, उसे लेकर भी है, और भी यहां कुछे एक मुद्दे उठे हैं, जो पुरी तरह से अवैद बताये जा रहे हैं, तो यह स्ट्रीट वेंडर पॉलिसी लाने की बात हुई थी, लेकिन इसके विधायक रंधीर शर्मा की ओड़ से बड़ी स्टेटमेंट दी गई है, एक और बड़ा मामला सामने आया है, यह द्रंग विधान सबाक शेत्र में हटॉन गाउं है, जो की पूरी तरह से खत्रे की जद में आ गया है, दरसल मंगलवार को जब तेज बारिश हुई, तो सड सडक के बीचों बीच वहां गड़ा पड़ गया था, हटॉन गाउं का, यह मुख्या मार्ग है, जहां बड़ा गड़ा सडक के बीचों बीच हो गया है, और 24 घंटे के भीतर इस गड़े का आकार और जादा बढ़ गया है, लेकिन लोग इस वज़र से घबरा रहे हैं, क्य क्योंकि जो गड़े से मलबा गिर रहा है, वो सीधा टनल के भीतर जा रहा है, अभी हाल ही में वहां टनल का निर्मान शुरू किया गया था, लेकिन तीन महीने से यह टनल का निर्मान भी बंद है, क्योंकि स्थानिय लोगों की ओर से दावा हो रहा है, कि जिन ठेकेदारों को यह जिमा सौंपा गया है जिस कंपनी को जिमा सौंपा गया है उसे सरकार की ओर से अदाइगी नहीं की गई है इस वज़ा से तीन महीने से टनल का निर्मान भी नहीं हो पाया है और जो पहाड है वो पुरी तरह से खोखले हो गए हैं क्योंकि बार-बार टनल निर्मान के ल जा रहा है हलाकि स्थानिय लोगों ने शिकायत ये भी की है कि इन्हों ने कई दफ़ां डिसी मंडी को पत्र लिखा एंचे आई को भी पत्र लिखा कि वहां आकर जांच की जाए कहीं ये पहार पूरा नीचे ना आ जाए जैसा कि हम हिमाचर प्रदेश में देखते भी हैं कि अधिकतर हिस्सा पहाडी का कब नीचे लुड़क जाए इस बात की कोई जानकारी नहीं होती तो इसी वज़ा से जांच करने की मांग उठा रहे थे लेकिन ऐसा नहीं हुआ और इसका असर देखनी के लिए ये मिर रहा है कि उसी पहाडी पर बनी सड़क में बड़ा गड़ जिस वज़ा से बच्चे स्कूल भी नहीं जा पा रही है तो यहां हाला ठीक नहीं है 24 घंटे के बाद गड़े का आकार बहुत बड़ा हो गया है यह गड़ा और जादा बड़ा हो सकता है यह भी वहां के लोगों की ओर से दावा हो रहा है और पूरा हटान गाउं इस वक् पूरी तरह से जिमेदार ठहरा रहे हैं कल पैंशनर्स की ओर से बड़ा प्रदर्शन किया जाएगा यह उपायूत कारेलय के बाहर एक अतृत होने वाले हैं तीन बड़ी डिमांड्स को लेकर एक तो यह कि इन्हें महीने की पहली तारिक को ही पैंशन चाहिए जैसी कि पहल होती है उसका भुकतान भी ने दिया जाना चाहिए मैडिकल बिलो तक का भुकतान इनका नहीं हो रहा है तो कब तक इन्हें इंतजार करना होगा अभी और ज्यादा संयम नहीं रखने वाले हैं इसलिए अगले कल उपायूत कारेले के बाहर प्रदर्शन करेंगे शिमला में और सिर्फ शिमला में नहीं बलकी ओल ओवर हिमाचल में जिला मुख्यालिय में इनकी ओर से प्रदर्शन होने वाला है ये इंतजार कर रहे थे कि सरकार इन्हें वारता के लिए बुलाएगी लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो अब इनोंने कॉल दे दी है और हर जिला मुख् पैंशनर्स गरचने वाले हैं बात सिर्फ पैंशनर्स की नहीं है बलकी बिरोजगार युवा भी कल सची वाले के बाहर पहुंचेंगे ये वो बिरोजगार है जो नई भरतियों का इंतजार कर रहे हैं इनका कहना है कि तकरिबन 6500 के करीब पद यहां स्विकृत किये गए सरकार की ओर से लेकिन अभी तक नहीं भरे गए हैं क्योंकि राज्य चयन आयोग का गठन जरूर कर दिया गया बहाल नहीं हो पाया है फंक्शनल नहीं हो पाया है आखिरकार कितना ज्यादा समय इसमें और लग जाएगा राज्य चयन आयोग अभी तक फंक्शनल इस वज़ की गई थी दीपक सानन की अध्यक्ष्टा में कमेटी बनाई गई थी लेकिन कमेटी की ओर से जो CBT प्रनाली लागू करने का सुझाब दिया गया है वो किसी काम का नहीं है जब तक हिमाचल सरकार के पास अपना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा भरती करवाने वाली एजेंसी नहीं होगी तब तक ये नई भरतियों का सिलसिला शुरू नहीं होने वाला है रोजाना ये यूवक लाइब्रेरी पहुंचते हैं ताकि एंट्रस टेस्ट के लिए तयारी कर सके लेकिन जब नई भरतियां ही नहीं हो रही है तो कितने पढ़ने का क्या फाइदा है सवाल इनकी ओर से ये उठाया गया है काफी संक्या में कल सची वाले के बाहरी आएंगे और सवाल इनका ये रहेगा कि राजय चयन आयो कब तक फंक्शनल हो रहा है पुरानी भरतियां जो फसी हैं जिनका रिजल्ट घोशित नहीं हो पा लाइंग के साथ हो तरहे हैं उससे बिल्कुल करने वाले हैं क्लाइब बाचित नके साथ हो सके Medical Officer भरती को लेकर भी जानकारी देंगे ये युनानी Medical Officer के पदों के लिए दस अभिहर्चियों को लोग से वायो क्योर से Reject कर दिया गया है आयूरवेद विभाग में ये भरती होनी है और उन दस अभिहर्चियों को Reject किया गया है जिनोंने अपने प्रमान पत्र सही से नहीं दिये थे documentation में एक तरह से ये reject हो गए है website पर ये पूरी सूची डाल दी गई है इससे पहले interview हो गए थे और साक्षातकार होने के बाद ये यहां list सामने आई है documentation भी एक तरह से हो चुकी है कुछ प्रमान पत्र सही से नहीं लगाए गए थे और कुछ एक missing भी यहां अभियर्चियों के प्रमान पत्र बताए जा रहे हैं जिस वज़ा से rejection का इने सामना करना पड़ा है forest card भरती को लेकर बड़ी जानकारी देंगे क्योंकि ये one विभाग की ओर से सरकार की मिल जाएगी तो ये forest guard भरती भी शुरू हो पाएगी उन अभियर्चियों के लिए रहत भरी खबर है जो कि forest guard भरती का इंतजार कर रहे थे यानि कि अगली प्रक्रिया इसमें पूरी होगी ये क्योंकि वित विभाग की ओर से अभी इसमें हामी भर दी गई है तो आगामी कदम अब उसके बाद उठा लिया जाएगा जैसे ही मंत्री मंडल की ओर से मंजूरी मिलती है हलाकि दूसरी और वन मित्र भरती का भी इंतजार हो रहा है लेकिन इसमें नया ट्विस्टी आ गया है कि अब 10 अंक का साक्षातकार नहीं होगा हाई कोर्ट की ओर्डस के बाद तो साक्षातकार की जगा में क्या प्राबधान रखा जा सकता है क्या नई व्यवस्ता हो सकती है अभियर्चियों के लिए इस पर अभी कोई जादा हल्चल हमें नजर नहीं आई है लेकिन सोच विचार जरूर विभाग की ओर से हो रहा है यह 10 अंक भी क्योंकि कहीं न कहीं अड़्जस करने होंगे तो इंटर्व्यू में नहीं तो कहां कि यह जा सकते हैं यह सवाल है और अभियर्चियों की ओर से इसमें पहले ही ग्राउंट टेस्स दे दिया गया है हलाकि फॉरेस्ट गार्ड पर मंत्री मंडल का फैसला आते ही या यूं कहली जिए अंति मंजूरी होते ही यह अगला कदम विभाग की ओर से भरती प्रक्रिया के लिए शुरू कर दिया जाएगा देखे जो स्कूल 20 तक की संख्या रखते हैं वो भी मर्ज होंगे शिक्षा मंत्री रोही ठाकुर की ओर से यह संकेत दिये गए हैं देखे जो भी नैशनल एच्वीब्मेंट सर्वेज हैं वहाँ लगातार हिमाचर प्रदेश पिछड़ता जा रहा है शिक्षा के स्तर में और कैसे गुणवता लाई जाए कैसे चात्रों के स्किल्स को पढ़ाई को इंप्रूफ किया जाए इसके लिए रोजाना सरकार की ओर से कोई ना कोई नया कदम उठाया जा रहा है अब शिक्षा मंत्री रोही ठाकुर ने संकेत ये दिये हैं कि छटी से लेकर दसवी तक ऐसे स्कूल जहां पर 20 से भी कम संख्या होगी उन्हें भी मर्ज किया जाएगा और एक बात इसमें और है कि जो वरिष्ट माध्यमिक स्कूल होंगे जहां संख्या 25 से कम है उन्हें हाई स्कूल तक ही रखा जाएगा तो ये बड़ी जानकारी कहना चाहेंगे हाईर और सीनियर स्कैनरी स्कूल जहां 20 से कम संख्या है उन्हें मर्ज कर दिया जाएगा वरिष्ट माध्यमिक स्कूल जहां 25 के करीब ही संख्या है उन्हें वरिष्ट माध्यमिक नहीं रहने दिया जाएगा बल्कि उन्हें higher studies तक ही रखा जाएगा 2800 के करीब पद भरे जाने हैं शिक्षा महकमे में और इस पर शिक्षा मंतरी ने कहा कि अब राजय चयन आयोग जल्दी ही functional हो जाएगा उसके बाद ये भरती होगी 1500 के करीब इसमें TGT और JBT भरे जाने हैं अभी batch wise आधार पर जो भरतियां हो रही है उसमें न्यूकती शिक्षकों को ऐसे स्कूलों में दी जा रही है जहां पहले से single teachers हैं या without teachers जो स्कूल चड़ रहे थे ताकि आने वाले समय में बच्चों को इस बात को लेकर सफर ना करना पड़े कि वहाँ शिक्षकों की कमी है या शिक्षक है ही नहीं पिछले 20 वर्षों के आंकड़े अगर हम middle, primary और high schools में देखें तो 5 लाग तक संख्या चात्रों की कम हो गई है अब इस संख्या को कैसे बढ़ाना है, enrollment कैसे बढ़ाई जाए इसी पर सोच विचार किया जा रहा है सरकार की ओर से स्कूल छुटियों में बदलाव हो सकता है, ये भी शिक्षा मंतरी ने संकेत दिये है हर मौनसून के दौरान ये मुद्दा गुंशता है शिक्षकों की ओर से भी, अभिभावकों की ओर से भी कि छुटियों का शेडूल बदला जाना चाहिए, जो नया सत्र शुरू होने जा रहा है, अब इसमें एक जुलाई से छुटियों का प्रावधान किया जा सकता है इस पर सरकार सोच विचार कर रही है, ये शिक्षा मंत्री ने कहा, दूसरी बात इनों ने ये कही कि खेल प्रतियोगिताओं को भी रोकना ना पड़े बीश में अब इस तरह की व्यवस्था आने वाले समय में की जाएगी हलाकि कैबिनेट में भी ये चर्चा बिल्कुल होने वाली है, बात चाहें हम छुटियों को लेकर करें और दूसरी बात ये जो खेल प्रतियोगिताओं पर बार-बार मौसम के चलते अंकुष लगाना पड़ता है या अन्या समस्याएं बीश में आ जाती है, इससे कैसे निप्टा जाए, कैसे व्यवस्था लागू रखी जाए, इस बात पर सरकार विचार करेगी देखें, हिमाचल सरकार ने एक और सबसीडी को खत्म कर दिया है, और ये जो उद्योगों को प्रती यूनिट एक रुपए के हिसाब से सबसीडी दी जा रही थी इस पर रोक लगा दी गई है, क्योंकि सरकार कोशिश ये कर रही है कि कैसे रेविन्यू को बढ़ाया जा सके, इसके लिए चाहे सबसीडाइज यात्रा है या अन्या सबसीडाइज सुविधाए हैं, उन्हें बंद करने का फैसला लिया जा रहा है, हलाकि जो छोटे उद्य इसके बाबजुद भी पंजाब और हरियाना से सस्ती बिजली हिमाचर प्रदेश में मिलेगी, 50 पैसे से एक रुपए तक प्रटी यूनिट ये सस्ती बताई जा रही है कैबिनेट में कौन-कौन से बड़े फैसले कल हो सकते हैं और कौन से एजेंडास को लेकर चर्चा होगी, क्या संभावना है, ये भी जानकारी आपको देते हैं, मुख्यमंत्री सुखु की अध्यक्ष्टा में, क्यूंकि ठीक 12 बजे से कैबिनेट बैठक होगी, बड़ी ब टोटल इसमें 12 पोस्ट हैं और एक पोस्ट को छोड़कर 11 पोस्ट पर रिजल्ल घोशित करने का फैसला अगले कल सामने आ सकता है, दूसरी जानकारी SCRT में और क्या सुधार लाए जा सकते हैं, इसके लिए भी शिक्षा विभाग की ओर से प्रस्ताप त्यार किया गया है, जो की अगले कल की कैबिनीट बैठक में रखा जाएगा, स्वास्तिय विभाग में सुविधाएं और बढ़ाई जा सके, सुविधाओं को सुनिश्चित करने के लिए डॉक्टर्स की भरती होगी, डेट सौ के करीब डॉक्टर्स की भरती होने जा रही है, लेकिन आउट सो की बात है, रियक्शन इस पर जुरूर कुछ ना कुछ आएगा, क्योंकि आउट्सोर साधार पर डॉक्टर की भरती पहले ऐसा नहीं हुआ, आज मुख्या मंत्री सुखु की ओर से एक और बड़ी अनाॉस्मेंट की गई है, यह हाई कोर्ट में 12 एस्सोसियेशन के कारेक्र में इससे पहले दिखे स्थिती क्या रहती थी, मान लीजिए रात के समय गंभीर हालत में कोई मरीज जाता है, तो डॉक्टर की कमी रहती थी, लेकिन अब खास तोर पर डॉक्टर की पोस्टिंग की जाएगी, उन्हें तैनात किया जाएगा, ताकि वो एमर्जैंसी में भी अपनी पूरी सेवाए दे सके और मरीजों को किसी तरह की कोई परिशानी ना आए, ये फिलहाल डिपार्टमेंट ऑफ एमर्जैंसी मेडिसन के लिए बड़ा फैसला लिया गया है, डिपार्टमेंट ऑफ एमर्जैंसी मेडिसन में तैनाती डॉक्टर्स की की जाएगी और क 800 के करीब doctors की भरती हो सकती है लेकिन outsource आधार पर, reaction जो भी होगा वो भी हम आपके सामने लेकर आएंगे, फिलाला आम लोग इसे किस तरह से देखते हैं, और market supervisor भरती को लेकर तो जानकारी दे ही चुके हैं, इनके result घोशित करने का मामला अगले कल cabinet में रखा जाएगा, कार् से मामला बिगड़ गया था, बाकी की 11 पोस्ट पर अब result घोशित किया जा सके, इस पर चर्चा होगी और रहत भरा फैसला भी अभ्यर्थियों के लिए निकल कर सामने आ सकता है, देखें, राहुल गांधी की पुलिस कंप्लेंट की गई है, ये पूरा मामला क्या है, आपक च्राकेश डोग्रा ने छोटा शिमला थाने में राहुल गांधी के किलाफ FIR दर्च करने का निवेधन पत्र दिया, भाश्पा ने कहा है कि राहुल गांधी के खिलाफ भार्किय नियाए सहीता की धारा 356, 352 और 152 में केस दर्च किया जाए, भाश्पा ने यहाँ फैसला पन्नू है, ये उनकी तरह बाते कर रहे हैं, अला कि कॉंग्रेस की ओर से विरोध प्रदर्शन किये गए हैं राहुल गांधी के फेवर में, लेकिन भाश्पाई अब यहाँ पुलिस कंप्लेंट करने पर आ गए हैं, तो फिलहाल के लिए यही जानकारी, फिर मिलेंगे अच्छल TV, धन्यवाद.